हेलो बच्चों, मैं पूनम राठौड़ Rajasthan सरकार और वेदांता के सी एस आर इनिशिएटिव ई कक्षा में आपका स्वागत करती हूँ, जिसके टेक्निकल पार्टनर है मिशन ज्ञान। तो बच्चों, हमारा टॉपिक चल रहा था स्टोरी राइटिंग, ठीक है। हम आठ कहानियाँ पढ़ चुके थे बच्चों। आज के वीडियो में हम जानते हैं कि आपके लिए कौन सी कहानी है, तो चलिए शुरू करते हैं। यस बच्चों, आज है आपके लिए एन ऑनेस्ट वुड कटर, यानी एक ईमानदार लकड़हारा। देखिए बच्चों, ये वुड कटर है ना, the honest wood cutter. Clear? चलते हैं बच्चों। An honest wood cutter, okay. Once upon a time there was a poor wood cutter, यानी एक बार की बात है, एक क्या था, एक गरीब लकड़हारा था। वुड कटर यानी लकड़हारा, ठीक है। He went to cut wood every day, वो हमेशा लकड़ियाँ काटने के लिए जाया करता। One day he was cutting wood near a river. एक दिन के बाद है बच्चों, वो क्या कर रहा था, नदी के पास में, रिवर यानी नदी, तो नियर यानी पास में, ठीक है, तो नदी के पास में वो लकड़ियाँ काट रहा था। वुड यानी लकड़ी होता है, ठीक है, आप जानते हैं। सडनली अचानक क्या हुआ बच्चों, हिज एक्स यानी उसकी कुल्हाड़ी, एक्स यानी कुल्हाड़ी, his axe fell into the river, ठीक है, his axe fell into the water, ठीक है, यानी पानी में, नदी में वो गिर गई उसकी कुल्हाड़ी। He began to weep, weep यानी रोना बच्चों, ठीक है, और बिगेन यानी शुरू करना, अब उसने रोना शुरू कर दिया। एंड क्राइड फॉर हेल्प, और मदद के लिए वो चिल्लाया, ठीक है, उसने रोना शुरू कर दिया। क्यों रोना शुरू कर दिया था बच्चों? क्योंकि उसकी जो कुल्हाड़ी थी वो पानी में गिर गई थी, ठीक है, अब वो मदद के लिए चिल्लाया। The god of water appeared, अब बच्चों पानी के देवता प्रकट हुए, अपीयर्ड यानी उसके सम्मुख आए। He brought a golden axe, वो क्या लेकर आए, पानी के देवता लेके आए उसके लिए एक सोने की कुल्हाड़ी, गोल्डन एक्स, ठीक है, ब्रॉट यानी लाना, okay. The wood cutter refuse to take it, लेकिन लकड़हारे ने वो लेने से मना कर दिया, रिफ्यूज यानी मना कर देना, ठीक है। कौन सी कुल्हाड़ी लेने से मना कर दिया था, सोने की कुल्हाड़ी लेने से उसने मना कर दिया, रिफ्यूज यानी मना कर देना। Then the god brought a silver axe, उसके बाद में पानी के देवता क्या लेकर आए, सिल्वर यानी चांदी की कुल्हाड़ी लेकर आए। He asked the wood cutter to take the axe, ठीक है, उसने क्या किया, he asked the wood cutter to take the axe, उसने कहा कि ये ले लो तुम कुल्हाड़ी, ओके। ही रिफ्यूज, उसने फिर मना कर दिया, रिफ्यूज ने मना करना, to take it also because it was not his axe, उसने मना कर दिया कि नहीं ये कुल्हाड़ी भी मेरी नहीं है। Then the god of water brought his real axe, उसके बाद में क्या हुआ बच्चों, पानी के देवता उसकी ही एक्स लेके आए, है ना, उसी की कुल्हाड़ी लेकर आए। He asked the wood cutter to take it. अब उसने कहा, किसने, पानी के देवता ने कहा कि ये लो, ठीक है। ही एक्सेप्टेड it, उन्होंने क्या किया, लकड़हारे ने उसको स्वीकार कर लिया, उसको ले लिया। The god was pleased with his honesty. Pleased यानी बच्चों खुश हो जाना, ऑनेस्टी यानी ईमानदारी, ओके। तो पानी के देवता उसकी ईमानदारी से बहुत ज़्यादा खुश हो गए। He gave all the three axes to the wood cutter. उन्होंने क्या किया, वो तीनों ही कुल्हाड़ियाँ किसको दे दी, उस लकड़हारे को दे दी। He was very happy, वो बहुत खुश हुआ बच्चों, एंड थैंक द गॉड, ठीक है, और भगवान को धन्यवाद दिया, ठीक है। Moral of the story, honesty is the best policy, means ईमानदारी सर्वोत्तम नीति होती है। देखिए बच्चों, ठीक है, ये वुड कटर हैं, क्लियर। तो I hope बच्चों आपको स्टोरी अच्छे से समझ में आ रही होगी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टोरी की तरफ। देखिए बच्चों, स्टोरी कौन सी है, the hungry fox and the grapes, यानी फॉक्स और ग्रेप्स। देखिए ग्रेप्स हैं, ये फॉक्स हैं, ओके। चलिए बच्चों देखिए, the hungry fox and the grapes, यानी एक भूखा लोमड़ और अंगूर, okay. Once upon a time there was a fox, एक बार की बात है, एक फॉक्स था, है ना, लोमड़ था, okay. One day it was very hungry, वो बहुत भूखी थी, ठीक है। It went here and there in search of food. अब जो फॉक्स है वो इधर उधर खाने की तलाश में है, ठीक है, वो खाने की तलाश में इधर उधर है। फॉक्स मीन्स बच्चों लोमड़ होता है, ठीक है, और विक्सन होती है लोमड़ी, ठीक है, इसलिए कई स्टोरीज में फॉक्स के लिए ही वर्ड भी यूज किया जाता है, क्लियर। तो वो क्या कर रहे हैं, इधर उधर घूम रहा है। It went to a vineyard. अब वो कहाँ पहुँचा, वो पहुँचा जहाँ पे क्या लगे हुए थे, ग्रेप्स लगे हुए थे बच्चों, बहुत सारे, ठीक है। It saw a bunch of ripe and sweet grapes. उसने वहाँ देखा कि कितने मीठे और कितने पके हुए क्या लगे हुए हैं, अंगूर लगे हुए हैं। It was very happy, उनको देखकर वो बहुत ज़्यादा खुश हो गया। It wanted to eat them, अब वो उनको खाना चाहता था बच्चों, इनको ग्रेप्स को। But the bunch was high, लेकिन जो अंगूरों का गुच्छा था वो बहुत ऊंचाई पर था, हाई यानी ऊँचा होना, बहुत ऊंचाई पर था। The fox could not reach it, लेकिन वो जो फॉक्स है वो वहाँ पर नहीं पहुँच पाया। Okay, it jumped at it again, could not reach it, वो बार बार उछला उनको तक पहुँचने के लिए। It jumped at it again and again, फिर उसने कोशिश की, बार बार वो उछल कूद चलती रही है। देखिए उछल कूद चल रही है ना यहाँ पर, ओके। It was tired, अब वो बहुत ज़्यादा थक गया बच्चों, टायर्ड यानी थक जाना।
It could not catch them, लेकिन उनको नहीं पकड़ पाया। It went away, वहाँ से चला गया। It said, उसने कहा, क्या कहा? The grapes are sour, यानी अंगूर खट्टे हैं। It was very sad, और बहुत खुश हुआ। अंगूर खट्टे क्यों है बच्चों? क्योंकि वो उसकी पहुंच से बाहर है, इसलिए वो खट्टे थे। Grapes out of reach said to be sour, ठीक है, यानी अंगूर जब उसकी पहुंच में नहीं थे तो उनको क्या कहा गया कि अंगूर खट्टे हैं। तो इस तरीके से देखिए इसने बहुत कोशिश की लेकिन ये नहीं पहुंच पाया। ओके बच्चों, इस तरीके से आपको जितनी भी स्टोरीज करवाई हैं वो मैंने आपको कंप्लीट अच्छे से करनी है बच्चों, क्योंकि आपके एग्ज़ाम में आती है क्लियर, और इनको लर्न भी कर लेना है क्लियर। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Thank you.